नमस्कार दोस्तों, Sail Share में आज की ट्रेडिंग सेशन में दो परसेंट की गिरावट देखने को मिली और एग्जैक्टली अपना एक बड़ी सी रेड कैंडल बने और अपने जो सपोर्ट लेवल था उसके नीचे इसने क्लोजिंग दिया है, राइट। अब क्या होगा, स्टॉक यहाँ पे ऊपर जाएगा या फिर यहाँ से और भी गिरावट देखने को मिल सकता है। अगर ऊपर जाएगा तो कौन सी कौन सी लेवल हमें देखने को मिल सकता है, कौन सी कौन सी टारगेट हमें देखने को मिल सकता है, या फिर अगर नीचे जाएगा तो कौन सी कौन सी सपोर्ट लेवल हमें फोकस करने की आवश्यकता रहेगा। सब कुछ इस वीडियो में क्लियरली समझने वाले हैं, तो इस वीडियो को क्लियरली एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले डिटेल में समझने के लिए मैं आपको लेके चलता हूँ वीकली टाइम फ्रेम पर। जब हम वीकली टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं तो आपको एक बात क्लियर हो रहा है कि स्टॉक यहाँ से अब देख सकते हो, इसका जो प्राइस है अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे एक सौ तैंतीस रुपये नब्बे पैसे को एक हाई लगा था दो हज़ार इक्कीस में, राइट। उसके बाद स्टॉक में क्लियर गिरावट देखने को मिला और स्टॉक फिर से इसका ब्रेकआउट किया दो हज़ार तेईस में। ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक में एक तेजी का मूवमेंट देखने को मिला। स्टॉक एक अपना एक अप ट्रेंड में कंटिन्यू करता हुआ हमें यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है, राइट। तो नोटिस करेंगे स्टॉक अभी अपने कुछ आ, आ, कुछ हफ्ते पहले जो है स्टॉक अपना प्रीवियस का रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करके क्लियरली ऊपर बढ़ा था। अब उसी हिसाब से अगर बात करें उस ब्रेकआउट के हिसाब से स्टॉक यहाँ पे इस तरीके से कंडीशन बन सकता है, यानी कि ब्रेकआउट हुआ, रिटेस्ट करके स्टॉक फिर इससे ऊपर बढ़ सकता है इस तरीके से कंडीशन के हिसाब से, राइट। देख सकते हैं टारगेट की अगर बात करें तो हमने जो ब्रेकआउट के समय जो हमारा टारगेट था यहाँ पे था एक सौ छः में इसको हिट किया, दूसरा टारगेट एक सौ अठारह में तो इसको हिट किया, तीसरा टारगेट यहाँ पे था वन ट्वेंटी सेवन पर इसको भी हिट किया, चौथा टारगेट को मिस कर गया, राइट। और चौ तीसरा टारगेट से हमारा रिवर्स करता हुआ स्टॉक आपको दिखाई दे रहा है। अब थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं। अब तक तो आपको समझ में आ गया कि स्टॉक में इस तरीके से मूवमेंट का संभावना नजर आ रहा है, क्योंकि स्टॉक जिस तरीके से नीचे गिर रहा है तो हाई प्रोबेबिलिटी रहेगा कि अपना सपोर्ट लेवल एक सौ दो, एक सौ तीन तक आ सकता है। अगर इसको भी ब्रेकडाउन करें तो अपना ट्रेंड लाइन तक आने का भी संभावना रहेगा, राइट। लेकिन अभी एक सौ चौंतीस रुपये का रेजिस्टेंस लाइन जो स्ट्रॉन्ग लेवल है, अगर इसको ब्रेकआउट करते हैं स्टॉक में तेजी का मूवमेंट भी रहेगा, राइट। लेकिन संभावना थोड़ी सी हाई नजर आ रही है इस लेवल तक आने की, सपोर्ट लेवल तक थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। और थोड़ा सा डिटेल डिटेल में समझने के लिए आपको लेकर चलता हूँ डेली टाइम फ्रेम पर। जब हम डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट को एनालिसिस कर रहे हैं, एक बात यहाँ से भी आपको क्लियर हो रहा है कि स्टॉक अपना प्रीवियस का रेजिस्टेंस को अभी भी कुछ दिन पहले ब्रेकआउट करके ऊपर गया था और हाई लगा यहाँ पे एक सौ छब्बीस रुपये पचहत्तर पैसे, उसके बाद स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रहा है। और इसके लिए सपोर्ट लाइन बन रहा था एक सौ सत्रह का, जिसको इसने प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में जो है इसके नीचे क्लोजिंग दिया था और आज और भी गिरावट देखने को मिला और भी इसके नीचे आ गया। तो अभी हमारे सामने नेक्स्ट सपोर्ट लाइन क्लियर है, एक सौ तीन तक आने का संभावना हाई है, राइट। तो इसको ध्यान में रखेंगे। और दोस्तों जब ये एक सौ चौंतीस लेवल को ब्रेकआउट करेगा उसके बाद क्या टारगेट रहेगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर डिस्कस करेंगे आने वाले वीडियोस में, राइट। क्योंकि अभी नीचे जा रहा है तो हम नीचे का लेवल पे जरूर फोकस करेंगे तो बेटर रहेगा हमारे लिए, ठीक है। तो ये वाला सपोर्ट लाइन मैंने आपको दिखाया जो वीकली टाइम फ्रेम पर आप उन्हीं को फॉलो कर सकते हैं। वीडियो को एक छोटी सी लाइक जरूर कर सकते हैं। स्टॉक में दोस्तों बाय सेल होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है, वीडियो एजुकेशनल पर्पज में ही बनाया गया। धन्यवाद।